हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन का प्रोग्राम नंबर वन करेंगे, या आप कह सकते हैं असाइनमेंट नंबर वन, जिसमें हम ये देखेंगे कि कैसे हम हमारे डेस्कटॉप पे जो Wallpaper आता है उसको चेंज कर सकते हैं, या डेस्कटॉप पे लगाने के लिए जो Wallpaper होते हैं उनको हम किस तरीके से क्या स्टेप्स फॉलो करते हुए अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना लैपटॉप या डेस्कटॉप ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपको राइट क्लिक, माउस का जो राइट क्लिक है वो प्रेस करना है। राइट क्लिक प्रेस करते ही आपके पास इस तरीके का एक मेन्यू शो होगा। इसमें सबसे लास्ट ऑप्शन है पर्सनलाइज का। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। पर्सनलाइज पे क्लिक करते ही आपके पास ये विंडो आ जाती है और अब आप ये देख पाएंगे कि यहाँ पे आपको बैकग्राउंड सेट करने के लिए ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ पे आप कोई पिक्चर सेलेक्ट कर सकते हैं, सॉलिड कलर सेलेक्ट कर सकते हैं या कोई स्लाइड शो। स्लाइड शो बहुत सारे पिक्चर्स का कॉम्बिनेशन होता है, ये एक कलेक्शन है जो एक के बाद एक पिक्चर्स को, जो सभी पिक्चर्स आपके स्लाइड शो में आपने स्टोर करा रखी हैं, उन सभी पिक्चर्स को कुछ टाइम के बाद रिप्लेस करता रहता है या चेंज करता रहता है। हम नॉर्मल पिक्चर सेलेक्ट करेंगे। आप चाहें तो कोई पिक्चर अपने सिस्टम में से ब्राउज भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपने पहले से ही कोई पिक्चर स्टोर कर रखी है अपने सिस्टम में, तो आप ब्राउज बटन पे क्लिक करेंगे और इस तरीके से आपके पास वो फोल्डर्स आ जाएंगे, या आप चाहें तो नेविगेट कर सकते हैं उस फोल्डर तक जहां पे आपकी पिक्चर्स रखी हुई हैं। आप पर्टिकुलर किसी भी फोल्डर में जाकर आप अपनी पसंद की पिक्चर को सेलेक्ट कर सकते हैं और चूज़ पिक्चर पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर पहले से ही आपको कुछ डिफ़ॉल्ट पिक्चर्स गिवन हैं। आप इन पिक्चर्स में से कोई से भी पिक्चर को सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मैं चौथे नंबर के इस पिक्चर को सेलेक्ट करती हूँ। आपको सेव बटन दिखाई देगा और अगर सेव बटन नहीं दिखाई देता है तो आप सिंपली क्लोज कर सकते हैं। क्योंकि मैं विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम 10 पे काम कर रही हूँ इसलिए ये ऑटोमेटिक मेरी सेटिंग सेव कर देता है। लेकिन अगर आप विंडोज़ 7 पे काम कर रहे हैं तो आपको नीचे जाके एक सेव बटन दिखेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करके आपकी सेटिंग सेव हो जाएंगी। आइए अब देखते हैं कि क्या हमारा स्क्रीन पे बैकग्राउंड पिक्चर चेंज हुई। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि हमारे इस विंडो पे, हमारे इस स्क्रीन पे बैकग्राउंड पिक्चर सेव हो गई है। तो इस तरीके से आप अपने पसंद की बैकग्राउंड, अ, पिक्चर को सेट कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये था आपका assignment one. Thank you so much.